तो स्वागत है आप सभी को Gyapan Academy के इस नए वीडियो में। और आज के इस वीडियो में आप लोग देखने वाले हैं क्लास नाइन्थ का पहला चैप्टर जो कि था हमारे आसपास के पदार्थ। हालांकि मैं दो वीडियो में कंटेंट का वीडियो बना करके कंप्लीट किया और उसके बाद से जो टॉपिक वाइज प्रश्न दिया था उसको भी मैंने समाप्त कराया। और इस वीडियो में आप लोग समाप्त करने वाले हैं Exercise से बहुत सारे प्रश्न दिए गए हैं जिसको हम लोग समाप्त करने वाले हैं। तो बिना देर किए चलिए शुरू करते हैं। इससे पहले कि अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब कर दीजिएगा। So let's go to start.
यहाँ से शुरू होता है आपका Exercise का क्वेश्चन। देखेंगे यहाँ से पहला प्रश्न क्या है। पहला प्रश्न है निम्नलिखित तापमानों को सेल्सियस इकाई में परिवर्तित करें। तो देखिए यहाँ टेम्परेचर वैल्यू दिया है केल्विन में और आपको डिग्री सेल्सियस में बदलना है। तो हम कंटेंट जो वीडियो अपलोड किए थे उसमें हम बताए थे कि जब भी केल्विन को सेल्सियस में बदलना होता है तो दो सौ तिहत्तर को हम लोग क्या करते हैं, माइनस करते हैं। तो यहाँ पर जो टेम्परेचर वैल्यू दिया हुआ है वो थ्री हंड्रेड के दिया हुआ है। जब आप इसमें दो सौ तिहत्तर घटाएंगे तो वैल्यू डिग्री सेल्सियस में आएगा सत्ताईस डिग्री। ठीक है, उसी तरीक़ा से बी में दिया हुआ है कि पाँच सौ तिहत्तर को सेल्सियस में बदलिए तो आपका दो सौ तिहत्तर घटाएंगे तो थ्री हंड्रेड डिग्री सेल्सियस में आ जाएगा। ठीक है, क्लियर हो गई बात। अब देखिए यहाँ पर नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है कि निम्नलिखित तापमानों को केल्विन इकाई में परिवर्तित कीजिए। देखिए अब ये डिग्री सेल्सियस में दिया हुआ है और केल्विन में बदलना है, तो जब केल्विन में बदलना होगा ना तो प्लस हम दो सौ तिहत्तर कर देंगे। ठीक है ना, जितना डिग्री सेल्सियस दिया है उसमें दो सौ तिहत्तर जोड़ देंगे तो हमें उसका वैल्यू निकल जाएगा। और वैल्यू क्या निकलेगा, केल्विन में। तो देखिए दो सौ तिहत्तर को जब हम पच्चीस जोड़ेंगे, दो सौ तिहत्तर में पच्चीस जोड़ेंगे या पच्चीस में दो सौ तिहत्तर जोड़ेंगे तो हमारा दो सौ अंठानवे केल्विन आ जाएगा। और यहाँ पर बी में दिया है तीन सौ तिहत्तर डिग्री सेल्सियस को केल्विन में बदलना है तो हम दो सौ तिहत्तर जोड़ेंगे तो छः सौ छियालीस केल्विन आ जाएगा। यहाँ अगला प्रश्न देखेंगे, निम्नलिखित अवलोकनों हेतु कारण लिखिए। ठीक है, तो बोल रहा है कि नेफ्थलीन को रखा रहने देने पर यह समय के साथ कुछ भी ठोस पदार्थ छोड़े बिना अदृश्य हो जाता है। यानी क्या मतलब कह रहा है, कह रहा है कि नेफ्थलीन एक ऐसा ठोस पदार्थ है जिसको अगर ऐसे ही छोड़ दीजिए आप तो वो क्या होता है कि बिना ठोस पदार्थ में बदले ही वो अदृश्य अदृश्य हो जाता है। इसका मतलब कि वो हम लोग नहीं देख पाते कि वो कहाँ गायब हो गया। ठीक है ना, इसका वजह बताना है। ठीक है, और दूसरा बोल रहा है कि हमें इत्र की गंध बहुत दूर बैठे हुए भी पहुंच जाती है। हालांकि इसको हमने कंटेंट के वीडियो में बहुत अच्छा से समझाया है, लेकिन फिर भी देखिए हम इसका डिफिनेशन कुछ इस तरह तैयार किए हैं। नेफ्थलीन एक वाष्पशील ठोस पदार्थ है जो ठोस से द्रव अवस्था में आए बिना ही क्या हो जाता है, गैस में परिवर्तन हो जाता है, यानी वो गैस में परिवर्तित हो जाता है। और आपको हम बताए हैं वीडियो में कि जब भी कोई ठोस द्रव में ना आकर के डायरेक्ट गैसीय अवस्था में बदल जाए तो उस प्रक्रिया को हम लोग ऊर्ध्वपातन कहते हैं। तो हम यहाँ पर देखिए डिफिनेशन लिखे हैं, जिसे हम ऊर्ध्वपातन कहते हैं। ठीक है ना, अतः कुछ समय बाद यह ठोस पदार्थ छोड़े बिना हवा में वाष्प बनकर उड़ जाता है। तो ये रहा आपका ए का उत्तर। अब बी देखेंगे, इत्र एक वाष्पशील द्रव होता है जो तेजी से वाष्प में बदल जाता है तथा वायु में कणों के साथ मिलकर सभी दिशाओं में तेजी से विस्तृत हो जाता है। यही कारण है कि इत्र की गंध हम दूर भी रहते हैं तो हमें समझ में आ जाती है, ठीक है। तो यहाँ अगर अगला प्रश्न की बात करें तो अगला प्रश्न है निम्नलिखित पदार्थों को उनके कणों के बीच बढ़ते हुए आकर्षण के अनुसार व्यवस्थित करें। देखिए आकर्षण बल के अनुसार हमें क्या करना है, व्यवस्थित करना दिया हुआ है। पहला जल, दूसरा है चीनी और तीसरा है ऑक्सीजन। तो देखेंगे सबसे कम आकर्षण बल किस में होता है, तो ऑक्सीजन में, उसके बाद जल, उसके बाद चीनी। तो अगर हम बढ़ते क्रम में सजाना होगा तो ऑक्सीजन, ठीक है ना, लेस देन जल, लेस देन चीनी, ठीक है ना। क्यों? ऑक्सीजन से ज़्यादा संघनन वाला अगर कोई पदार्थ है तो वो है जल, और जल से ज़्यादा संघनन वाला अगर कोई पदार्थ है तो वो चीनी है। इसलिए हम बढ़ते क्रम में हम क्या लिखेंगे, पहले ऑक्सीजन लिखेंगे, फिर जल लिखेंगे, उसके बाद से चीनी लिखेंगे। अगर हाँ इसको थोड़ा बढ़ा चढ़ा कर लिखना होगा तो हम लिख सकते हैं, जैसे यहाँ अगर डिफिनेशन की बात करें तो हम लिख सकते हैं कि ऑक्सीजन के बीच आकर्षण बहुत कम होता है, जिसके कारण ऑक्सीजन को प्रथम स्थान पर रखा जाएगा, जबकि जल जो होता है ना चीनी के अपेक्षा, ठीक है ना, सेकंड स्थान पर इसलिए रखा गया है क्योंकि चीनी की अपेक्षा जल का जो घनत्व होता है ना वो चीनी से कम होता है, ठीक है, और इसमें जो आकर्षण बल होता है वो चीनी की अपेक्षा कम होता है, इसीलिए सेकंड स्थान पर चीनी को रखा, जल को रखा गया, उसके बाद से थर्ड स्थान पर चीनी को रखा गया। तो कुछ इस तरीके से डिफिनेशन लिख करके आप लोग बढ़ा चढ़ा करके अगर दीर्घ उत्तरीय में पूछेगा तो आप लोग लिख सकते हैं। एनीवे नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि निम्नलिखित तापमानों पर जल की भौतिक अवस्था क्या होगी, यानी फिजिकल स्टेट पूछ रहा है। 25 डिग्री सेल्सियस पर फिजिकल स्टेट क्या होगा, 0 डिग्री सेल्सियस पर फिजिकल स्टेट क्या होगा, 100 डिग्री सेल्सियस पर फिजिकल स्टेट क्या होगा। तो देखिए 25 डिग्री सेल्सियस पर अगर बात करें तो जल जो है ना द्रव अवस्था में ही होता है, लेकिन अगर 0 डिग्री सेल्सियस पर बात करें तो जल जो है ना ठोस यानी कि बर्फ अवस्था तथा द्रवीय अवस्था दोनों में ही हो सकता है, क्योंकि जल का जो फ्रीजिंग पॉइंट होता है यानी हिमांक होता है एवं मेल्टिंग पॉइंट होता है, जो गलने की जो एक निश्चित बिंदु होती है वो है 0 डिग्री सेल्सियस होता है। तो इसलिए यह द्रव और द्रव अवस्था में रह सकता है और गैसीय अवस्था में भी रह सकता है, ठीक है ना, सॉरी ठोस अवस्था में भी रह सकता है और द्रवीय अवस्था में भी रह सकता है। अर्थात हम कह सकते हैं कि जल का हिमांक एवं गलनांक 0 डिग्री सेल्सियस होता है। अब देखेंगे सी 100 डिग्री सेल्सियस पर क्या होता है, तो 100 डिग्री सेल्सियस पर द्रवीय अवस्था यानी कि उबलना या गैसीय अवस्था वाष्पन दोनों संभव हो जाता है, ठीक है ना, क्योंकि 100 डिग्री सेल्सियस पर जल का क्वथनांक होता है और जल का वाष्प में बदलने की प्रक्रिया शुरू हो जाती है, ठीक है। अब यहाँ देखिए अगला प्रश्न क्या कह रहा है कि पुष्टि हेतु कारण दें। पहला में कहा है कि जल कमरे के ताप पर द्रव है और बी बताइए कि लोहे की अलमारी कमरे के ताप पर ठोस है। तो बताइए, ठीक है ना, इसके बारे में पुष्टि कर रहे हैं यानी बताना है, ठीक है ना। तो ए, अगर ए की बात करें, यहाँ पे इसको साइड कर लें, अगर ए की बात करें तो जल कमरे के ताप पर द्रव है क्योंकि इसका हिमांक, हिमांक बोले तो यानी फ्रीजिंग पॉइंट जीरो डिग्री सेल्सियस है तथा क्वथनांक यानी कि बॉइलिंग पॉइंट हंड्रेड डिग्री सेल्सियस है, ठीक है ना। तो इसलिए इसका उत्तर ये हो जाएगा। अब नेक्स्ट देखेंगे, लोहे की अलमारी कमरे के ताप पर ठोस है क्योंकि इसका गलनांक कमरे के ताप से बहुत अधिक है। जब कमरे के ताप से बहुत अधिक होते हैं तो बिल्कुल वो आसानी से वो ठोस ही अवस्था में रहेगा। इसका एक निश्चित आकार एवं आयतन होता है तथा यह दृढ़ होता है, बहता नहीं है, ठीक है। अगला प्रश्न देखेंगे, प्रश्न संख्या सात है, दो सौ तिहत्तर के कैल्विन में दिया हुआ है, डिग्री सेल्सियस में बदलेंगे तो हो जाएगा आपका जीरो डिग्री सेल्सियस। तो देखिए दो सौ तिहत्तर के पर बर्फ को ठंडा करने पर तथा जल को इसी तापमान पर ठंडा करने पर शीतलता का प्रभाव अधिक होता है, क्यों? तो इसका उत्तर हो जाएगा कि दो सौ तिहत्तर यानी कि जीरो डिग्री सेल्सियस, ठीक है ना, क्योंकि दो सौ तिहत्तर कैल्विन में दिया हुआ है, ठीक है। जब उसको हम डिग्री सेल्सियस में बदलेंगे ना तो माइनस दो सौ तिहत्तर कर देंगे। पर बर्फ किसी पदार्थ या माध्यम से गुप्त ऊष्मा ले लेती है जो पहले इसकी अवस्था में परिवर्तन लाता है, फिर इसके ताप में वृद्धि करता है, परंतु इसी ताप पर जल के केवल ताप में वृद्धि के लिए ही ऊष्मा प्राप्त करता है, ठीक है। बर्फ की गलन या संगलन की गुप्त ऊष्मा कितनी होती है? देखिए three point three four into one hundred five joule होता है, अर्थात प्रति इकाई किलोग्राम बर्फ को जल में बदलने के लिए पदार्थ से three point three four into one hundred five joule ऊष्मा की आवश्यकता पड़ती है, ठीक है। अब यहाँ देखिए, इसीलिए अब कारण बताना, इसीलिए बर्फ अधिक शीतलता प्रदान करता है क्योंकि जल किसी प्रकार की गुप्त ऊष्मा नहीं लेता है, ठीक है, वो कमरे के तापमान पर भी नॉर्मल रहता है। अब देखिए यहाँ पर उबलते हुए जल अथवा भाप में से जलने की तीव्रता किसमें अधिक महसूस होगी, बताइएगा। उबलते हुए जल है और भाप में से सबसे अधिक तीव्रता किसमें महसूस होगी, तो यहाँ पर उत्तर देखेंगे आप लोग, भाप में जलने की तीव्रता अधिक महसूस होती है। अब इसका रीजन बताएं, क्योंकि तीन सौ तिहत्तर के यानी कि हंड्रेड डिग्री सेल्सियस पर तापमान जो है ना, भाप अर्थात वाष्प के कणों में उसी तापमान पर पानी के कणों की अपेक्षा अधिक ऊर्जा होती है, यानी उसकी काइनेटिक एनर्जी बढ़ जाती है, क्योंकि भाप के कणों ने वाष्पीकरण की गुप्त ऊष्मा के रूप में अतिरिक्त ऊष्मा अवशोषित कर ली है, ठीक है। अब अगला प्रश्न देखेंगे, और अगला प्रश्न है नौ नंबर प्रश्न, ठीक है, बहुत ही आसान, जो हमने वीडियो के माध्यम से, ठीक है ना, वीडियो में जो कंटेंट हम समझाए थे इस पर तो हम बहुत बढ़िया से समझाए हैं। जो अगला नौ नंबर जो प्रश्न है देखेंगे ज़रा, निम्नलिखित चित्र के लिए A B C D E F, ठीक है ना, की अवस्था परिवर्तन नामांकित करें, ठीक है ना। यहाँ पर देखिए क्या दिया हुआ, चित्र को पहले देखेंगे। यहाँ दिया हुआ है एक एरो का सिंबल लगा करके और इस बॉक्स में लिखा है ऊष्मा में वृद्धि तथा दाब में कमी, और यहाँ पर उल्टा एरो लगा कर लिखा है ऊष्मा में कमी तथा दाब में वृद्धि। और यहाँ पर है ये पहले ठोस, कोई पदार्थ है जो ठोस में है और सेकंड द्रव में बदल गया और ये गैस में, यानी ठोस जो है ना द्रव में बदल रहा है, तो हम ए को क्या कहेंगे, और जब द्रव गैस में बदल रहा है तो बी को क्या कहेंगे, फिर ये गैस द्रव में बदल रहा है तो सी को क्या कहेंगे, और ये फिर द्रव ठोस में बदल रहा है तो डी को क्या कहेंगे। बहुत ही आसान है, हम इसको बहुत अच्छे ढंग से वीडियो के माध्यम से बहुत ही अच्छा तरीके से हम समझाए हैं। अगर आप हमारे वीडियो को देखे होंगे तो फिर ये आप अपने से ही इसका नामांकित चित्र बना सकते हैं, अदरवाइज़ थोड़ी सी प्रॉब्लम होगी। आ, हम तो कहेंगे कि आप वीडियो पहले देख लेंगे तभी जाकर के इस क्वेश्चन आंसर को समझने की प्रयास करेंगे। एनीवे देखिए, तो पहला हम क्या कहेंगे, पहला हो रहा है फ्यूजन यानी संगलन हो रहा है, और बी में क्या हो रहा है वाष्पीकरण, और सी में क्या हो रहा है संघनन, और डी में क्या हो रहा है जमना, और ई में क्या हो रहा है ऊर्ध्वपातन यानी सब्लिमेशन। ठीक है, तो एनीवे यहाँ पर आपका क्वेश्चन हो गया समाप्त, सारे एक्सरसाइज का क्वेश्चन आंसर यहाँ पर हुआ समाप्त।
तो देखा ना, एक्सरसाइज का भी हम लोगों ने क्वेश्चन आंसर बड़ा ही कम समय में आसानी से हम लोग समाप्त कर लिए और समझ लिए। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट टॉपिक के साथ, तब तक के लिए जय हिंद।